दोस्तों, अगर आप corel draw में कोई ऐसा डिज़ाइन क्रिएट करते हैं जिसमें से आप किसी Object को अलग करना चाहते हैं, text को अलग करना चाहते हैं, या फिर आप ग्रिड लाइन को अलग करना चाहते हैं, या फिर किसी भी Nodes को अलग करना चाहते हैं, तो आप किस तरीके से एक साथ उन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं और उसे यहाँ से अलग कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं सेलेक्ट ऑल ऑप्शन की, जो कि edit menu के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें, ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। जब भी आप कोई ऐसा मटेरियल बनाते हैं जिसमें बहुत सारे टेक्सेस का आपने इस्तेमाल किया हुआ है, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स का आपने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है, और उसके बीच में से अगर आपको सिर्फ text को सेलेक्ट करना होगा तो यहाँ पर आपको बहुत ही मुश्किल हो जाता है। शिफ्ट के साथ अगर आप अपने Object को या किसी भी text को सेलेक्ट करते हैं तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। बट इस ऑप्शन की मदद से आप एक बार में किसी भी Object को, किसी भी text को, किसी भी गाइडलाइन को या फिर किसी भी Nodes को एक साथ एक बार में सेलेक्ट करके अपने Object से या अपने डिज़ाइन से उसको अलग कर सकते हैं या फिर उसकी फॉर्मेटिंग एक साथ कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि आप किस तरीके से corel draw के सेलेक्ट ऑल ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों, सेलेक्ट ऑल ऑप्शन का इस्तेमाल करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक डिज़ाइन बनाया हुआ है जिसके अंदर हमने कुछ अल्फाबेट्स और कुछ ऑब्जेक्ट्स का यहाँ पर इस्तेमाल किया है। इसके अलावा हमने यहाँ पर कुछ आउटलाइंस का भी इस्तेमाल कर रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर कुछ Guidelines का भी इस्तेमाल कर रखा है। इन सभी चीज़ों की मदद से आज मैं आपको सेलेक्ट ऑल के सभी ऑप्शन के बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम चले जाते हैं एडिट ऑप्शन पर और यहाँ पर आपको मिलेगा सेलेक्ट ऑल का एक ऑप्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है ऑब्जेक्ट्स का। दोस्तों, अगर आप यहाँ पर Object पे क्लिक करेंगे तो आपके पूरे डॉक्यूमेंट में Object यहाँ पर सेलेक्ट होगा, यानी यहाँ पर आप पूरे डॉक्यूमेंट में से Object को सीधे उठा करके कहीं भी मूव कर सकते हैं। Object के अंदर आपके टेक्सेस भी आते हैं, आपके एलिमेंट्स भी आते हैं, पैराग्राफ भी आते हैं। तो यानी कह सकते हैं हम पूरा का पूरा मैटर एक साथ सेलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पर Object वाले ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। हमने वापस से कंट्रोल जेड करके इसको वापस से बैक कर दिया। इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले ऑप्शन की तरफ। हम एडिट पर फिर से जाते हैं। यहाँ पर आपको जो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है वो दिखाई देता है text का। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो भी डिजाइन बनाया हुआ है इसके अंदर हम चाहते हैं कि जितना भी हमारा text है केवल text यहाँ से हट जाए, बाकी Object यहाँ पर रहना चाहिए। तो उस केस में हम इस वाले ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप एक एक करके इस text को यहाँ से उठाएंगे तो ये बहुत ज्यादा टिपिकल हो जाएगा और एक साथ अगर आप इसे सिलेक्ट भी करेंगे तो भी ये बहुत ज्यादा टिपिकल हो जाएगा और ज्यादा मेहनत का काम हो जाएगा। तो आप बहुत आसान तरीके से सेलेक्ट ऑल ऑप्शन का इस्तेमाल करके एक साथ सभी text को यहाँ से पिक कर सकते हैं, यानी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि आप इसे किस तरीके से कर सकते हैं। आपको एडिट ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सेलेक्ट ऑल के अंदर एक ऑप्शन दिखाई देता है text का। इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। बस आपको इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पूरे डिजाइन में से जितने भी टेक्सेस होंगे केवल text text यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे और अब आप इसे आसानी से कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। तो, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा डिजाइन केवल यहाँ पर रह गया और text सारा हमारा यहाँ पर अलग से आ चुका है, यानी अलग से हमने इसको हटा दिया है। तो इस तरीके से आप अपने डिजाइन में से केवल text को अगर यहाँ पे हटाना चाहते हैं तो उस केस में ये ऑप्शन बहुत ही काम का है। इसके बाद हम कंट्रोल जेड करके वापस इसे बैक कर देते हैं और फिर से हम बढ़ते हैं अगले ऑप्शन की तरफ।
दोस्तों यहाँ पर जो हमारा तीसरा ऑप्शन यहाँ पर मिलता है वो यहाँ पर मिलता है Guidelines का। दोस्तों Guidelines क्या होती हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो हमारी ब्लू कलर की यहाँ पर काफी सारी Guidelines हमें दिखाई दे रही हैं, ये हमारी Guidelines होती हैं जिसकी मदद से हम अपने Object को यहाँ पर मार्जिन में सेटअप कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम चाहते हैं कि भाई सारी गाइडलाइन को एक साथ सेलेक्ट करके हटाना या डिलीट करना या जो भी आप यहाँ पर चाहते हैं उसके लिए आप सारी गाइडलाइन को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप गाइडलाइन को वैसे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको एक एक करके गाइडलाइन को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो शिफ्ट के साथ आपको यहाँ पर एक एक करके अगर आप इन सभी गाइडलाइन को सेलेक्ट करते हैं तो ये बहुत ही ज्यादा मेहनत का काम हो जाता है। हम सिंपल ऑप्शन यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, एडिट ऑप्शन पर जाएंगे, सिलेक्ट ऑल में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिलता है Guidelines का, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। दोस्तों वन क्लिक से आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी सारी गाइडलाइन यहाँ पर एक साथ सेलेक्ट हो चुकी है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड से केवल डिलीट की प्रेस करना है। डिलीट करते ही आपकी सारी Guidelines यहाँ पर हट चुकी हैं। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने लास्ट ऑप्शन की तरफ। एडिट ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेक्ट ऑल के अंदर ये जो हमारा Nodes का ऑप्शन है ये अभी यहाँ पर हाइड है। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, मान लीजिए यहाँ पर हमने एक Object को सेलेक्ट करना है, जिस भी Object को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे उसी के Nodes को यहाँ पर ये सेलेक्ट करेगा। तो Nodes होते क्या है दोस्तों, ये जो कॉर्नर्स होते हैं इन्हीं को Nodes कहा जाता है। अब यहाँ पर हम इस Object को सेलेक्ट करते हुए एडिट ऑप्शन पर जाएंगे, यहाँ से सिलेक्ट ऑल के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं नोड का जो ऑप्शन था वो यहाँ से हाईलाइट हो चुका है। इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे यहाँ पर इस Object के चारों Nodes यहाँ पर सेलेक्ट हो चुके हैं और किसी भी Nodes को आप यहाँ से इधर से उधर मूव कर सकते हैं। या फिर अगर आप यहाँ से इस Object को डिलीट करना चाहें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक एरो का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको केवल इस वाले ऑप्शन पर डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो रेक्टेंगल था वो यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से किसी एक लाइन को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको किसी भी एक नोड को सिलेक्ट करना होगा। इस तरीके से नोड को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ब्रेक कर्व का। इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर ये जो लाइन थी वो यहाँ से ब्रेक हो चुकी है और जिस भी लाइन को आप यहाँ पर हटाना चाहते हैं उस वाले डॉट पर जाकर के जैसे डबल क्लिक मारेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो वाली लाइन यहाँ से हमारी डिलीट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी Object की लाइन को यहाँ से आसानी से ब्रेक कर सकते हैं Nodes की मदद से। तो दोस्तों आशा है कि आपको सिलेक्ट ऑल के सभी ऑप्शन यहाँ पर समझ में आ गए होंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।